तो ब्रेकआउट स्टॉक के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों लास्ट टाइम मैंने अपडेट किया था आप लोगों को आईसीआई बैंक, जिसका आज लो लगा था 775। दूसरा है आईएक्स, जिसका यहाँ पे टारगेट हो चुका 215, और जो तीसरा स्टॉक यहाँ पे था वो था एमसीएक्स, और एक जो अभी एक्टिव नहीं हुआ है वो है एस्कॉर्ट्स। तो यहाँ पे आप देखोगे तीनों का टारगेट हो चुका है। ये जो स्टॉक मैं बताता हूँ वो आप में आप लोगों को पता है कि मैं बोलता हूँ कि दो लेवल इंपॉर्टेंट है। ये ब्रेकआउट यानी कि किसी भी साइड होगा ब्रेकआउट, हमें इंपॉर्टेंट लेवल पे ध्यान देना है। उसके बाद में आप लोग आपको डेफिनेटली चार से पाँच परसेंट तो आसानी से वहाँ पे मिल जाते हैं दोस्तों। तो ऐसे ही आज यहाँ पे दो स्टॉक लेके आया हूँ दोस्तों, और मैं आशा करता हूँ आपको उसमें अच्छा सा प्रॉफिट भी होगा दोस्तों। दोस्तों इस चैनल पे अगर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ दोस्तों लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। मेरा पहला स्टॉक है यहाँ पे gmr infra. gmr infra में यहाँ पे अगर आप देखते हो छोटे टाइम सॉरी जूम आउट करने के बाद, तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा कि एक ये पैरेलल ट्रेंड लाइन में चल रहा है। दूसरी चीज़ है यहाँ पे ये जो ट्रेंड लाइन है उसका भी यहाँ पे सपोर्ट बन रहा है। और क्या है कि यहाँ पे आपका सपोर्ट जो है वो है 40 पे, जो यहाँ पे आपको दिख रहा है 40 आ रहा है, तो ये एक सपोर्ट का काम करेगा। और दूसरी चीज़ क्या होगी, यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, और अगर आज का लो ब्रेक नहीं करता तो यहाँ पे एक पॉसिबल डब्ल्यू पैटर्न होगा, जिसका यहाँ पे फिर टारगेट 51 होगा इस जगह जाने तक। तो आपको एंट्री कहाँ पे लेना है दोस्तों, और इनकेस अगर ये लेवल ब्रेक कर दिया तो आपको शॉर्ट करना है फिर इस लेवल के नीचे thirty nine twenty, thirty nine के नीचे ही आपको ट्रेड करना है। फिर वो 36 एंड फिर वो 39 तक जा सकता है। नीचे के लेवल में आपको पहले यहाँ पे ड्रॉ करके बता देता हूँ। तो यहाँ पे अगर नीचे फॉल होता है तो आपका टारगेट यहाँ पे बैठता है फिर करीबन 33 तक यहाँ पे बैठता है दोस्तों। अगर नीचे की साइड यहाँ पे गिरा तो मैं इसको रेड कर देता हूँ, इजीली होगा दोस्तों, आप आपके चार्ट में भी ड्रॉ करके रख सकते हो। दूसरा हमारा यहाँ पे जो पैटर्न है वो एक डब्ल्यू पैटर्न हमें यहाँ पे बता रहा है कि ये डब्ल्यू पैटर्न हुआ तो यहाँ पे दोनों ये कंडीशन मैच हो जाएगा और हम यहाँ पे तो बाय करने के लिए जो इम्पोर्टेंट लेवल है वो है 43। हम इस लेवल के ऊपर जब निकलेगा 43 तब हम ट्राई करेंगे। हमारा पहला टारगेट 45.60, दूसरा फिर हम 49 एंड देन 52। इस तरह हम यहाँ पे टारगेट लेके चलते हैं। हमारा टारगेट यहाँ तक होना चाहिए, पहला टारगेट इस लेवल तक, फिर सेकंड एंड फिर थर्ड 52। नीचे में आपको पता है दोस्तों ये हमारा लॉन्ग के लिए टारगेट हो गया। मैं यहाँ पे एक एरो करके रख देता हूँ ऊपर की साइड का। तो gmr को आप दोस्तों ध्यान में रखना, ये एक अच्छा सा यहाँ पे मूव हो सकता है, उसका रिजल्ट भी है तो एक यहाँ पे अच्छा सा मूव आप लोगों को मिल जाएगा। दूसरा जो इम्पोर्टेंट स्टॉक है वो है kotak bank. kotak bank को अगर आप नोटिस करोगे तो 1800 एक अच्छा सा सपोर्ट यहाँ पे बन के आ रहा है।
ये अगर आप यहाँ पे देखते हो तो अभी क्या हो रहा है कि यहाँ पे जो फॉल आया था एक बाउंस आया, तो अभी अगर हम फिबोनाची इसको लगाते हैं तो जहाँ से ये स्टार्ट हुआ था फॉल के बाद अभी क्या हो रहा है कि ये सिक्स फिफ्टी परसेंट से रिट्रेस हो रहा है, फिर ट्वेंटी थ्री से बाउंस आया, अगेन थर्टी एट से रिट्रेस हो चुका है। तो अभी ये इस जगह पे ऐसी जगह पे खड़ा है कि जो लेवल से ब्रेकआउट होगा तो हमें दोनों साइड सेवेंटी फाइव पर सेवेंटी फाइव पॉइंट्स का मूव मिल सकता है। यानी कि ये जो दो जी कैंडल बना है हमें उसके हाई के ऊपर, यानी ये जो कैंडल का यहाँ पे ओपनिंग है one eight five zero, so one eight five zero के बाद में हम यहाँ पे इसको लॉन्ग करके जो रख सकते हैं एंड शॉर्ट के लिए अभी ये नहीं, ये लेवल रहेगा यहाँ पे। और इन आप अगर रिस्क थोड़ा ले सकते हो तो क्या कर सकते हो, ये लेवल के नीचे ही शॉर्ट कर देना, फिर आपका यहाँ पे टारगेट बनना चाहिए यह वाला वन नाइन टू ज़ीरो के आसपास आपका यहाँ पे टारगेट होना चाहिए। ऊपर की साइड आपको क्या होगा कि ये जो ट्रेन लाइन आ रही है वहाँ पे आपको एक resistance मिलेगा जो यहाँ पे इस लेवल तक यहाँ पे हमें लेके जा सकता है। नीचे में तो ये लेवल आना है इस जगह तक, तो हमें दोनों साइड 75 पॉइंट्स का मूव मिल सकता है। अच्छी जगह पे यहाँ पे क्लोज हुआ है। एक एम पैटर्न के लिए यहाँ पे कंप्लीट होगा, Price Action के लिए ये यहाँ पे एक रिवर्सल लेने आएगा फॉर द कंफर्मेशन. तो हमें दोनों साइड में यहाँ पे ट्रेड में होगा। अभी उसका अगर यहाँ पे हम ऑप्शन चेन देखते हैं दोस्तों, तो ऑप्शन चेन में आपको यहाँ पे पता चलेगा कि कौन सा resistance है और कौन सा support है। अभी के हिसाब से आप देखोगे तो एक 1800 support का काम कर रहा है, पर इसके नीचे ब्रेकआउट हो तो 1700 जा सकता है और चार्ट में जो support है वो 1720 है। ऊपर की साइड भी सिमिलर है क्योंकि यहाँ पे 1820 के ऊपर सस्टेन कर रहा है। अगर ये सस्टेन कर गया तो यहाँ पे नेक्स्ट उसका 1900 है, यानी कि दोनों साइड बहुत ही अच्छा यहाँ पे सेटअप बना हुआ है। आज का अगर आप देखते हो तो यहाँ पे क्या हुआ है कि दूर की साइड यानी 1900 पे पुट का अनवाइंडिंग हुआ है एंड अभी का जो स्ट्राइक है इस जगह पे यहाँ पे 1820 पे कॉल शॉर्ट हुआ है 188 एंड पुट हुआ है 138। तो ये कल डिसाइड करेगा 1820 किस साइड पोजीशन बनता है, नीचे की साइड 1700, ऊपर की साइड 1900। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो पसंद आया होगा, अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नए वीडियो में, बाय बाय।